रादे रादे जैसे कृष्णा स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल और गैनिक गार्डन बाइस हमें आज हम सिम्बला मिर्च को सिम्बला मिर्च से ही वोते हैं जाने कैसे लोड़े को सुरू करती हूं देखिए मेरे हाद में कुछ सिम्बला मिर्च के बीज है यह देखिए मिर्च कैसे लेनी है थोड़ी सी पकी मिर्च होनी चाहिए बहुत ज्यादा कच्चे नाव मिर्च थोड़ा सा मजबूत होनी चाह यह दस दिन बाद कुछ इस तरह के पोधे हमें निजर आई हैं अब इन्हें हम सिप्ट करते हैं कि यह कुछ शिप्टिंग में इस तरह का हो गया है और यह देखिए पंदर दिन का आपका यह पंदर दिन का पोधा हो गया प्लांट हमारा अब पंदर दिन के बाद इसमें फिर हम एच्छे से निलाई गुराई करनी है उसको मैं बड़े इसमें गंबले में सिप्ट कर दे रहे हूं क्योंकि इसमिला मिर्स के लिए थोड़ी जगे ज़्यादा चाहिए देखिए इस पर कोई भी किस तरह का अटाक नहीं है अगर आप के पोधी पर पत्या मोड़ जाती है या और भी कोई तरह का अटाक आजाता है तो इसके लिए आप नीम के पत्तों को बालके उसका इस्प्रे करें या हल्दी पाउडर का तो यह देखिए हमारा कितने अच्छे से फूल बंड़ा है और यह सिमला मिर्स का जो आकार है यह ऐ यह से गोल दिखाई दे रहा है यह एक महिने का रियल्ट है आपका एक से चालिस दिन गा यह आठ दिन बाद कुछ इतनी बड़ी हो गई है वही तरह से सारे प्लांटों को मलग लागा देंगे और यह बहुत ही जी है लगानी यह देखिए बस बसरते आपके पोधे पर प्रगे लगा दिये तो अभी फल तो इस दो पर ही आया है चोटा-चोटा क्योंकि बहुत ज्यादा ने टाइम हुआ मुस्किल से इसमें पश्च्पन दिन का टाइम लगा है देखिए नियुपर के पोधे पर नजर दिखा हूं आपको कितने ज्यादा गुच्छे में हैं कि सब दिखाने का मेरा बार बार यह हैं मतलब होता है कि मैं कुछ एक्स्टर फटे दाँ इसमें नहीं डालती हो कभी भी भी इंडालती हूं मैं हम घुछ गर जोती लगार घश टम उतने सब उसी से ही है कि उसी फटे लाजज से पिं उसी थे अंबूत पें देखिए trivia कि प तो आप बागवान की शोगिन है और देखिए ये पिखातियों में मेरी चीको पर फिर कितना ज्यादा गया है देख रहे हैं और पहले बाले चीको अभी कुछ बंदों ने गिरा दी है और कुछ अभी तैयार हो रहे हैं बस्ते चूट रिखी जान करिया है मेरी सुम्ला रादी रादी किसी जान करी किसाता है में ज्यामा तादी है पिन रादी है पिन रादी है